हेलो दोस्तो स्वागत हैं आपका हमारे यूटूब चैनल A to Z सेविंग सेंटर में दोस्तो जहां सिखाया जाता हैं बहुत कुछ तो आज मैंने इस तरह का पर्स बना के तयार किया हैं जो बहुत ही यूजफूल है इसमें पीछे की साइट देखिए इस तरह से मैंने जिपर लगा के पॉकेट बनाया है और यह देखिए यहां भी एक पॉकेट है और इसको ओपन करेंगे तो यहां पर इस तरह से मैंने वैल क्लो लगाया है और इस तरह से इसमें कोई भी सामान सेट कर सकते हैं आप मोबाइल भी सेट कर सकते हैं और इस तरह से हम इसे बंद करेंगे और तो इस तरह से ये देखिए बहुत ही यूजफूर और सुन्दर पर्स बन के तैयार हुआ है आप भी ऐसा बना सकते हैं तो चलिए मैं बताती हूँ इसके लिए क्या क्या मैटरियल चाहिए और बनाना सुरू करते हैं इससे पहले दोस्तों आप मेरे चैनल पर नए है तो लाइक कर दीजिए सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि मेरी हर नई वीडियो आप तक जल से जल पहुँचे देखे दोस्तों सबसे पहले मैंने ये फोर फोल्ड में इस परका से चावल की पन्नी लिया है और उसके उपर मैंने ये फेबरिक लिया है और फेबरिक ये जो परदे हैं परदे के फेबरिक से मैंने इसे इस तरह से स्टीज किया इसके उपर हम इसे स्टीज करेंगे और ल यह मेरी चावल की पन्नी है यह बहुत ही लूज है इसलिए मैंने थ्री फोल्ड में लिए है आप इसे टू फोल्ड में ले सकते हैं इससे ज्यादा नहीं ले जो अच्छी वाली होती है ओ यह नॉर्मल है इसलिए मैंने थ्री फोल्ड में ली है तो देखिए इस तरह से इसे कटिंग करेंगे और इस पेबरी का नाप क्या है वो मैं आपको बता दूंगी तो पहले मैं इसको इस तरह से रेडी कर लूंगी फिर उसके बाद मैं इसका नाप बता दूंगी इस तरह से देखें इसको किस तरह से रेडी करना है अब देखिए हमें क्या क्या लेना है देखिए ये दो मैंने वेल्कोर लिये हैं इस तरह से 1 वन इंच का है और एक जीपर लिया है इसका नाप मैं आपको दिखा देशे हूआ है एक रणर लिया है और इसका नाप देखिए इस तरह से 9 इस कुल्टन की पीस देखिए 7x5 इंच इस तरह से एक कुल्टन पीस लेना है एक नॉर्मल फैबरिक इस तरह से ले लेना है अब देखिए अब हम इसे शुरू करते हैं बनाना इस लाइनिंग को लेंगे और एक कुल्टन पीस लेंगे और इस तरह से एक हमें उरे पट्टी ले लेनी है ताकि हम पाइपिन लगाएंगे और इस तरह से एक लाइनिंग और एक कुल्टन पीस लेंगे और उसके उपर इसे अटेज करेंगे इसके उपर जीपर अटेज करेंगे तो जीपर को हम लेंगे और उसे ओपन करेंगे और एक साइड से हम उसे लगाएंगे इस तरह से देखिए हमें जीपर को उल्टा रखना है जो हमारा मेन कुल्टन पीस है उसकी तरफ सीधा रखना है और इस तरह से उल्टा रखना है उपर की साइड से इस तरह से रखेंगे हम और लाइनिंग को इस तरह से इसको उपर रखेंगे और इसे स्टीज करेंगे अब दोनों साइड हमें इसी तरह करना है अ किस्टीज चाहा भाइनिए म справद दित भाइनिए इस ही तरह से इसısı देड़िसे भी मैं को खज़िआ को सेंसे नहाँ है झाल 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 झाल